हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रुचि अजय और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ khoya kulfi की रेसिपी। आप इसे दूध वाली कुल्फ़ी भी कह सकते हैं, केसर कुल्फ़ी भी कह सकते हैं, अलग-अलग नामों से इसे जाना जाता है, पर ये बनती है खोए और दूध से और बहुत ही इजी और सिंपल वे में मैं आपको बताऊंगी इसे कैसे बनाना है। और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया कुल्फ़ी बनी है हमारी। इसे आप व्रत में भी खा सकते हैं और वैसे भी इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं इसे बनाने की। तो इसे बनाने के लिए हम लेंगे फुल फैट milk-2litre. तो यहाँ पे मैंने गाय का दूध लिया है। इसे मैंने एक मोटे तले की कढ़ाई में रख लिया है गर्म करने के लिए। ये नॉनस्टिक कढ़ाई है मेरी, तो इसमें ये दो लीटर दूध अब गर्म होने के लिए मैंने रख दिया है। साथ ही मैं इसके अंदर डालूंगी कुछ केसर के धागे। तो ये केसर के स्ट्रैंड्स हैं जो हम इसमें डाल देंगे। अक्सर खोया घर पे अवेलेबल नहीं होता है, तो आज हम इंस्टेंट खोया बनाएंगे milk powder से। तो इसके लिए हम एक नॉनस्टिक पैन में एक बड़ा चम्मच लेंगे देसी घी और इसके अंदर हम एक चौथाई कप मलाई डाल देंगे, जो अक्सर हमारे दूध पे जम जाती है ना, वो वाली मलाई है ये। साथ ही हम डाल देंगे आधा कप दूध। तो ये फ्रेश मलाई ली है मैंने और साथ में डाल दिए दूध। और इसके अंदर हम डाल देंगे एक कप milk powder और अब इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। और गैस की फ्लेम को आप लो मीडियम ही रखें, बहुत तेज़ नहीं हमें रखना है, नहीं तो जल जाएगा। और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, कोई गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए इसके अंदर। और जैसे जैसे ये थिक होगा आप देखेंगे साइड्स को लीव करेगा। अगर आपके पास फ्रेश क्रीम नहीं है, घर पे बनी हुई मलाई नहीं है आपके पास, तो आप अमूल क्रीम भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए इस तरह से साइड्स को स्क्रैप करेंगे हम और लगातार इसको आप बीच में चलाते रहें ताकि नीचे लगे ना। तो कुछ ही मिनटों में आप देखेंगे कि ये आपस में इकट्ठा हो जाएगा और ये पैन को छोड़ना शुरू कर देगा। गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम ही रखा है। तो देखिए इसने अब पूरी तरह से पैन को छोड़ दिया है। तो इस समय आप इसको ठंडा करने के लिए रख दें और ठंडा करके आप इसको क्रम्बल कर लें। तो ये इस तरह से हमारा खोया तैयार है। तो चलिए देखते हैं अपने दूध को। तो हमारे दूध में भी अच्छा उबाल आ गया है। इसी तरह से हम इसे साइड से इस तरह से स्क्रैच करते जाएंगे, बिल्कुल स्क्रैप करेंगे साइड से, और जितनी मलाई साइड में जमा हो रही है उसको भी हम अपने दूध में मिक्स कर लेंगे। तो इसी तरह से हम दूध को काढ़ेंगे, रिड्यूस करेंगे जब तक ये आधा ना हो जाए, करीब एक लीटर ना हो जाए, तब तक हम इसको इसी तरह से साइड से स्क्रैच करते हुए इस दूध को हम रिड्यूस होने देंगे। तो देखिए इस तरह से हमारा जो दूध है करीबन आधा हो चुका है। अब इसके अंदर हम चीनी डाल रहे हैं। मैंने यहाँ पे तीन चौथाई कप चीनी डाली है, जो परफेक्ट स्वीटनेस देगी, क्योंकि हमारा जो खोया है वो भी थोड़ा मीठा है, तो मैंने तीन चौथाई कप ही चीनी डाली है। और साथ में जो खोया मैंने बनाया था वो इसमें डाल रही हूँ। आप चाहें तो मार्किट से भी खोया लेके डाल सकते हैं। तो खोया मैं अब इस दूध के अंदर डाल दूँगी।
ये देखिए खोया हमने डाल दिया है। इसे हम थोड़ा अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब खोए के साथ इस दूध को हमने कुछ देर पकाना है। करीब 10 से 15 मिनट हम इसको इसी तरह से पकाएँगे। गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम रखा है। साथ ही एक चम्मच हरी इलायची पाउडर डाल रही हूँ मैं इसके अंदर। बहुत अच्छा फ्लेवर देता है इसको और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। आप चाहें तो इस स्टेज पे इसके अंदर चॉप्ड ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, जैसे कि बादाम, काजू, पिस्ता। ये आप पे डिपेंड करता है, मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मैं इसको सिंपल बना रही हूँ। तो करीब पंद्रह मिनट हो चुके हैं और ये हमारा दूध खोए के साथ अच्छे से पक चुका है और हमारा जो ये लिक्विड है ये भी थोड़ा थिक हो रहा है। अब हम इसे ऑफ़ कर देंगे। ऑफ़ करने के बाद आप देखेंगे जैसे ये ठंडा होगा मिक्सचर, ये और ज़्यादा थिक हो जाएगा। तो इसे हम कम्प्लीटली ठंडा होने देंगे। उसके बाद ये मोल्ड्स में भरेंगे इसे। तो देखिए ठंडा होने के बाद हमारा मिक्सचर काफ़ी थिक हो जाता है। तो इसे हम मोल्ड्स में भरेंगे। तो इस तरह के आइसक्रीम मोल्ड्स मिलते हैं, आप इसमें भी भर सकते हैं, नहीं तो एल्यूमिनियम वाले मिलते हैं, वो उसमें भी भर सकते हैं। तो इसे मैं इस तरह से भरूंगी। आप चाहें तो इसे पूरा ऊपर तक भी भर सकते हैं। और इस तरह के जो होते हैं एल्यूमिनियम के मोल्ड्स, ये ज़्यादा बेटर होते हैं। तो आप ये भरें, इसे निकालना भी इजी होता है और इसमें जल्दी हमारी कुल्फ़ी जम जाती है। तो इस तरह का मेरे पास यहाँ पे चॉकलेट रैपर है, उसमें मैं हल्का सा कट लगा रही हूँ। आपके पास एल्यूमिनियम फॉइल हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। इसके ऊपर मैं रखूँगी इसे, साथ ही इसे रबर से मैं टक कर दूँगी। इस तरह से टक करने के बाद हम इसके अंदर वुडन स्टिक डाल देंगे, आइसक्रीम स्टिक जो होती है। और सारे मोल्ड्स आप इसी तरह से फिल कर लें और इसके बाद आप इसे फ्रीज़र में रख दें पूरी रात। ओवरनाइट रखेंगे तो बेटर रिजल्ट्स आएंगे। तो आप इसे ओवरनाइट रखें। और नेक्स्ट मैं आपको बताती हूँ इसे डीमोल्ड कैसे करना है। आप नॉर्मल पानी लें गिलास में, एल्यूमिनियम वाले को तो बस कुछ सेकंड्स लगते हैं और ये ईजिली निकल जाता है। एक और बताती हूँ आपको, इसमें इसे डिप किया, बस कुछ सेकंड्स रखा, हल्का सा इसे इस तरह से टर्न किया और ये हमारा आराम से निकल आता है। ये बहुत इजी है निकालना। हाँ, जो दूसरे वाले मोल्ड्स हैं उसमें थोड़ा टाइम लगता है, उसके लिए आपको पानी में इसे थोड़ी देर रखना पड़ेगा। Normal water, normal room temperature water में डालना है आपको इसे। तो करीब 30 से 40 सेकंड लेते ही हैं बाहर निकलने के लिए। तो आप देख सकते हैं इन पॉप्सिकल्स को मैंने ऊपर तक फिल किया था, थोड़ा मिक्सचर बच गया था तो मैंने ऊपर तक ही फिल कर दिया था। तो ये आप पे डिपेंड करता है आप इन पॉप्सिकल्स को कितना फिल करना चाहें। तो I hope आपको मेरी ये सिंपल सी रेसिपी अच्छी लगेगी और आप इसे ट्राई ज़रूर करेंगे। और अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.